हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फर्स्ट टाइम विजिट किया, चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। FREE STOCK MARKET CLASSES इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल सिलेक्ट करके रख लेना। चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पर नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड आज के दिन के जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोज है सबके लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, चाहो तो आप उनको भी कवर कर सकते हो। तो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों संडे का पहला एंड आखिरी वीडियो आप लोगों को पता ही है। यस, तो अभी हम लोग आखिरी वीडियो के ऊपर आ चुके हैं जहाँ पे हम लोग बात करेंगे कि कल के दिन कौन से ऐसे शेयर्स हैं जो कि सबसे ज़्यादा फोकस में रह सकते हैं, राइट। एंड आप सभी लोगों को पता है इस वक्त की जो छुट्टी थी कुछ ज़्यादा ही लंबी थी, मतलब हम कह सकते हैं थर्सडे के दिन बाज़ार क्लोज हो गया साढ़े तीन बजे, ठीक है। उसके बाद फ्राइडे के दिन छुट्टी रही, सैटरडे संडे ऐसे ही एज यूजुअल छुट्टी होती है। मतलब हम लोग मोटा मोटी कह सकते हैं कि साढ़े तीन दिन के बाद बाज़ार ओपन होने जा रहा है और इस बीच में ढेरों खबरें आती है, राइट। एक मतलब बोलते हैं ना, एक ही वीडियो में सभी खबरें को, को कवर करना भी मुश्किल रहता है, बट अभी हम लोग क्या करेंगे, जितने इंपॉर्टेंट खबरें उनको ही कवर करेंगे। सो, यहाँ पे साढ़े तीन दिन में ऐसी कौन सी खबरें आई थी जिसका रिएक्शन कल के दिन हम लोग को एग्रेसिवली बाजार में देखने को मिलेगा उन पर्टिकुलर स्टॉक्स के ऊपर, उसकी बातचीत हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। वीडियो के शुरुआत में ये कहना चाहूँगा, कोई रिकमेंडेशन नहीं कि बाय करो, सेल करो, इंट्राडे करो, वो आपकी मर्जी। सो, पहला तो फोकस रहेगा कि निफ्टी कैसा करता है, राइट। निफ्टी की भी बात करें तो बहुत ही ज़्यादा फोकस इनके ऊपर यहाँ पे ज़रूर रहेगा। सात आठ दिन लगातार तेज़ी रही है तो क्या ये कल की तेज़ी रुक जाएगी, इसके ऊपर हर किसी का फोकस रहेगा। स्टॉक के हिसाब से अगर हम लोग बात करें तो कल के दिन का सबसे ज़्यादा फोकस में रहने वाला स्टॉक है Infosys. यही चर्चा है कि कल ये कितना गिरेगा। ऑलरेडी रिजल्ट आने के पहले तो तीन परसेंट गिरा था, बट जो एडीआर हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला था मोटा मोटी दस परसेंट ही बोल दूँ दो दिन में, उससे भी ज़्यादा है, बट चलिए। तो कल कितना गिरेगा Infosys, इसी की चर्चा सबसे ज़्यादा है। Infosys बड़ी कंपनी है, कोई छोटी मोटी कंपनी नहीं है। सो यही देखने वाली बात है कि कल कितनी बड़ी, मतलब कितना बड़ा गैप डाउन एंड उसके बाद क्या होता है, इसी के ऊपर हर किसी का फोकस रहने वाला है। Then अगर हम लोग बात करें, सेकंड फोकस रहेगा HDFC Bank के ऊपर, जो कि हम कह सकते हैं, मैं तो पर्सनली मानता हूं कि ये शेयर मार्केट का नंबर वन कंपनी है, Reliance से भी बड़ा वेटेज इसका है इनडायरेक्टली वे में। सो HDFC Bank के नंबर बाजार को कैसे लगे ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। कुछ लोगों को अच्छे लग सकते हैं, कुछ लोगों को बहुत अच्छे, कुछ लोगों को ख़राब, तो कुछ लोगों को बहुत ख़राब। सो इस हिसाब से वो पैसे लगाते हैं और सबसे ज़्यादा जिसका वेटेज होता है उस हिसाब से हम लोग को वो रिएक्शन देखने को मिल जाता है। सो HDFC Bank के भी नंबर कैसे रहेंगे उसका भी कल का दिन हम लोगों को यहाँ पे एक रिएक्शन देखने को मिलने वाला है। एंड ये दोनों दिग्गज कंपनियां हैं, एक आईटी सेक्टर का एंड एक दूसरा फाइनेंस सेक्टर, मतलब बैंक की बात करें तो, तो ये पूरे बाकी सेक्टर्स को भी यहाँ पे प्रभावित करेगा। Then TCS के ऊपर भी फोकस रहेगा। क्यों? क्योंकि अगर देखा गया ना तो TCS के नंबर मतलब इतने भी बुरे नहीं लगे जितने की मतलब Infosys के लगे। मतलब TCS ने एक्चुअल में अच्छा खेला है। कभी कभी हम लोग बोलते हैं ना कि जैसे मैं ऑलरेडी एग्जांपल दे चुका हूँ बट फिर भी देते रहता हूँ कि कोई बैट्समैन अगर 25 रन स्कोर करे, हम क्या बोलेंगे, क्या 25 रन क्या स्कोर होता है? बट बाद में हम लोगों ने देखा कि पूरी टीम ऑल आउट हो गई, किसी ने एक रन किया, किसी ने जीरो, किसी ने दो, एंड सेकंड हाईएस्ट नंबर था आठ रन, राइट। उससे अच्छा हम लोग बोलेंगे अरे इसने तो अच्छा किया। तो वैसे ही है दोस्तों, TCS के नंबर पहले आ जाती तो इसलिए पता नहीं चलता है कि इसने अच्छा किया है कि नहीं किया है करके। अभी बाकी आईटी कंपनीज का नंबर का अनुमान देखकर ऐसा लग रहा है कि TCS ने तो कंपैरेटिवली अच्छा किया, ऐसा बोल सकते हैं। 25 रन कोई अच्छा नहीं होता है बट कंपैरेटिवली थोड़ा अच्छा ही लग रहा है, तो इसलिए TCS भी देख लेते हैं कल के दिन क्या रिएक्शन यहाँ पे रहता है। वैसे तो जितने भी ब्रोकरेजेस थे इन्होंने TCS को डाउनग्रेड यहाँ पे कर दिया, टारगेट भी घटा दिया है, सो ये भी पॉइंट पता होना चाहिए। देन दोस्तों Wipro के ऊपर भी फोकस रहेगा। Wipro के भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं अच्छी खासी पिटाई होते हुए देखने को यहाँ पे मिल रही है। तो क्या Wipro भी हम लोगों को अच्छे खासा गिरते हुए देखने को मिलेगा, क्योंकि Wipro का एडीआर भी गिरा था, तो ये भी देखना कल के दिन के लिए इंटरेस्टिंग फैक्टर रहने वाला है। उसी के साथ साथ HDFC bank को पिछले कई क्वार्टर से टक्कर देने वाली बैंक icici bank, तो उसका रिएक्शन कैसे रहेगा ये भी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा, राइट। क्योंकि icici bank ने जितने भी परफॉर्मेंस दिखाए पिछले कुछ समय से, जितने भी क्वार्टर्स अगर आप देखोगे वो HDFC bank से एक स्टेप आगे रहा है, इतना शानदार परफॉर्मेंस रहा है। सो icici bank क्या अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएगा, क्योंकि अगर देखा गया तो हर स्तर के ऊपर मतलब एनपीएस, प्रोविजन, प्रॉफिटेबिलिटी, ईपीएस, हर स्तर के ऊपर icici bank ने तोड़-फोड़ परफॉर्मेंस दिया है, तो इसलिए इसके ऊपर भी फोकस रहेगा। हालांकि इनके नंबर तो आए नहीं, बाद में ही देखने को मिलेंगे, बट एक रिएक्शन देखने को मिल जाता है कि कॉम्पिटिटर का परफॉर्मेंस कैसे है, तो इसका परफॉर्मेंस के प्रति क्या रिएक्शन रहता है। मेरे हिसाब से शायद से HDFC bank के नंबर्स को इस वक्त icici bank वापस बीट कर सकता है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे कल के दिन तो BCG के ऊपर तो खास फोकस रहेगा ही। वैसे तो ऑलरेडी लोअर सर्किट लग चुका है, अभी तो ऐसा बोलना बाकी रह गया कि ये लोअर सर्किट कहाँ तक जाके रुकेगा, राइट। क्योंकि इस वक्त की जो खबर है बहुत ही खतरनाक है। मतलब कोई थर्ड पार्टी अगर सेबी को कंप्लेंट कर देती है तो अलग बात है, यहाँ पे तो सेबी ने ही इनको शक के दायरे में मतलब पकड़ के रखा हुआ है और इतने सारे सवाल पूछे हुए हैं, राइट। जो शोकॉज नोटिस भी हम लोगों को देखने को यहाँ पे मिल रही है, तो हम ज़रूर कह सकते हैं कि BCG अभी इस वक्त मतलब एक बार ये चक्रव्यूह में फंस गया उसके बाद निकलना बहुत मुश्किल हो सकता है। अभी कहाँ तक ये लोअर सर्किट चलेगा ये देखने वाली बात है। एंड एंड देखिए दोस्तों, अगेन कह रहा हूँ, मार्केट में होने के लिए कुछ भी हो सकता है, राइट। वॉल्यूम्स इसमें कभी-कभी बहुत लो हो जाते हैं। इनकेस अगर अपर सर्किट भी आ गए तो हाथ जोड़ के कहता हूँ कि ब्लाइंडली निवेश करने मत बैठ जाना। ऐसे बहुत सारे लोग रहते हैं कि पंद्रह का बीस नहीं हो गया, सर्किट देख लिया तो भीड़ आ जाएगी, तो ऐसा मत करना। बहुत सारे संगीन आरोप इनके ऊपर अभी लगाए जा चुके हैं मैनेजमेंट के ऊपर। आज सात दिन के अंदर क्लैरिफिकेशन मांगा है, सब कुछ बुक्स ऑफ अकाउंट्स वापस रिकैलकुलेट करने के लिए बोला है, ऑडिटर के ऊपर भी एक्शन शायद से सेबी ले सकते हैं। इतना सारा देखने को मिल रहा है, फिर भी अगर आप सिर्फ प्राइस देखकर जाओगे तो फिर फंस सकते हो। ऑलरेडी इतने सारे लोग फंस चुके हैं मल्टीपल टाइम्स, आप देख सकते हो कितना टॉप लेवल से गिरा है, देखिए, राइट। गिरावट कोई बुरी बात नहीं होती, बट गिरावट के पीछे क्या वजह भी बहुत ही डेंजरस है। तो बस मैं इतना ही कहना चाहूँगा, इसको सिर्फ स्टडी पर्पस के लिए रडार के ऊपर रख लेना, उससे ज़्यादा इसका कोई भी महत्व नहीं है। Then AU small finance bank में कल क्या होता है देखने लायक बात होगी। सत्रह परसेंट के ऑलरेडी तेज़ी हम लोग देख चुके हैं, क्योंकि मैनेजमेंट जो पुराना वाला था एम डी सी ओ, जिन्होंने AU small finance bank को अच्छे पोजीशन पे रखा, आरबीआई ने उनको तीन साल का एक्सटेंशन दे दिया। मैंने इससे रिलेटेड सवाल भी पूछा था, बहुत सारे लोगों ने सही जवाब दिया। यस, इंडसइंड बैंक जो कि लास्ट टाइम आरबीआई ने उनको भी एक्सटेंशन दिया, स्टॉक भागा, बट बाद में बोला तीन साल नहीं सिर्फ दो साल का एक्सटेंशन, तो इसलिए स्टॉक वापस गिरा। तो मार्केट कितना फास्ट होता है ये आप लोगों को पता है यहाँ पे होना चाहिए। So AU small finance bank की ये तेज़ी क्या कल भी टिकती है या नहीं, जस्ट उसको आप चाहो तो क्या कर सकते हो, रडार के ऊपर रख सकते हो। Then Tata steel, Tata steel literally यहाँ पे एक बहुत बड़ी वार्निंग देते हुए देखने को मिल रहा है। वार्निंग मतलब क्या दोस्तों, तो आप देख सकते हैं Tata Steel के जो सीईओ है उन्होंने सीधा बोल दिया है। क्या बोल दिया है कि हम लोग यूके में उनका जो प्लांट है कोई भी फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा है अगर गवर्नमेंट हमें सपोर्ट नहीं करता है तो। एंड इसी के चीज़ के चलते आप देख सकते हो जो फाइनेंशियल पैकेज है उससे रिलेटेड उनकी बातचीत होते हुए देखने को मिल रही है। मतलब हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कि अगर इनको फाइनेंशियल पैकेज मिल गया यूके गवर्नमेंट से तो Tata Steel वहाँ पे अपना बिजनेस को कंटिन्यू करेगा। अगर नहीं मिला तो जैसे सीईओ ने ही बोल दिया है कि मुश्किल है, हम लोग नई फ्यूचर देख रहे हैं, तो शायद से वो प्लांट भी वहाँ पे बंद कर दे, राइट। तो इसके चलते Tata Steel के ऊपर भी आप क्या कर सकते हो, फोकस बना के यहाँ पे रख सकते हो। सर प्लांट बंद हो गया तो अच्छी बात है क्या? ऐसे तो अच्छी बात तो हम लोग यहाँ पे बोल नहीं सकते हैं, बट फिर भी देखना पड़ेगा अभी क्या आगे न्यूज़ निकल कर आती है, राइट। उसी चीज़ के ऊपर ये सारी चीज़ें डिपेंड यहाँ पे करती है। Then Reliance इंडस्ट्री, यहाँ पे उन्होंने बोल दिया है कि इक्कीस अप्रैल को तैयार हो जाओ, ये अपने नंबर्स को पेश करेंगे। मुझे ऐसा लगता है कि Reliance, जैसे कि कुछ कंपनियां DMart, HDFC bank, ICICI bank Saturday के दिन नंबर पेश करती है। एक बार चेक कर लेना इक्कीस तारीख कल, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो शायद से फ्राइडे होगा। Reliance हमेशा फ्राइडे के दिन ही अपने नंबर पेश करती है, ऐसा लगता है मुझे। ये ट्रैक हिस्ट्री के हिसाब से मैं बोल रहा हूँ, मैं गलत भी हो सकता है, एक जस्ट एक अनुमान मैंने यहाँ पे बोल दिया है, चेक कर लेना, ठीक है। सो Reliance भी जब भी कोई भी चीज़ का डेट का अनाउंसमेंट करता है, आप चाहो तो इसके ऊपर भी फोकस रख सकते हैं, क्योंकि लोग एडजस्टमेंट करना स्टार्ट कर देते हैं, चाहे तो प्रॉफिट बुक वो कर सकते हैं, क्या पता रिजल्ट के बाद एंट्री कर ले, राइट। इस प्रकार की चीज़ें देखने को मिल जाती है। Then PB fintech, PB fintech and HDFC limited, ये दोनों कंपनी ज़बरदस्त रडार के ऊपर रहेगी, खास करके pb fintech तो रहेगा ही रहेगा। ऐसा क्यों? क्यों दोस्तों, अगर अगर देखा गया तो तीन कंपनियां, गो डिजिट ये तो शेयर मार्केट में नहीं है, पॉलिसी बाजार जिसका नाम pb fintech है, एंड HDFC, तो इनको यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि जीएसटी इवेशन का जो केस है उसका नोटिस यहाँ पे जा चुका है, राइट। डीजीआई ने इनको यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड यहाँ पे नोटिस यहाँ पे भेज दिया है कि जो इनवॉइस इनवॉइस रहते हैं, राइट, फेक इनवॉइसेस यहाँ पे बनाए हैं कितना, लगभग 2250 करोड़, राइट, इतना बड़ा टैक्स चोरी यहाँ पे किया है, ये एक आरोप इनके ऊपर यहाँ पे लगाया है, राइट। इसमें HDFC भी देखने को मिल रहा है एंड pb fintech भी देखने को मिल रहा है एंड गो डिजिट भी है। तो अभी देख लेते हैं इससे रिलेटेड इन्वेस्टिगेशन में क्या आउटकम निकल कर आता है। बट जब भी कोई भी कंपनी इन्वेस्टिगेशन में जाती है, राइट, वो सच है झूठ है बात की बात, बट यूसी में आ जाती है, मतलब अनसर्टेनिटी, हमें पता नहीं अभी क्या सच है क्या झूठ है, वो तो इन्वेस्टिगेशन में पता चलेगा। एंड अनसर्टेनिटी बाजार को कभी भी पसंद होती नहीं है, तो इसलिए आप pb fintech को ज़्यादा फोकस में रख सकते हो क्योंकि ये छोटी कंपनी है।
बहुत ही छोटी कंपनी। HDFC तो बहुत बड़ी कंपनी है, राइट, वो इन चीज़ों के साथ बहुत बार इजीली डील यहाँ पे कर चुके हैं। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करेंगे तो अगेन फ्यूचर रिटेल। अभी फ्यूचर रिटेल एक अच्छी बात है दोस्तों, ट्रेडिंग शायद से लग रहा है यहाँ पे बंद की, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात यहाँ पे की है, क्योंकि आपको पता ही है कि बड़े प्लेयर्स जैसे कि Reliance, Adani ग्रुप, इनको यहाँ पे खरीदने के लिए रेस में है, बट इनके असेट्स को खरीदने के लिए, राइट। ये शेयर अगर आप खरीदते हो आपको कुछ यहाँ पे मिलने वाला है नहीं, राइट। बट बाकी कंपनीज देखोगे फ्यूचर कंज्यूमर, इनमें तेज़ी बरकरार है। अगेन कहना चाहूँगा इधर पार्टिसिपेट करने मत जाना, ऑपरेटर मस्त यहाँ पे एक्टिव हो चुके हैं, एंटरप्राइज भी बंद कर दिया। आप देख सकते हो ग्यारह अप्रैल को ये ट्रेड हुआ था आखिर में। और एक स्टॉक कौन सा है, लाइफस्टाइल, इसको भी मुझे ऐसा लगता है कि अगर ये ट्रेडिंग बंद कर देंगे ना तो बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर का पैसा बच जाएगा, क्योंकि ये अपर सर्किट में बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर क्या करते हैं, पार्टिसिपेट करने जाते हैं, आपको तो पता ही है। तो इसलिए कहना चाहूँगा सावधान रहना, सतर्क रहना। ये कंपनियां कंप्लीटली डिस्ट्रॉय यहाँ पे हो चुकी है। Adani जी, उसी के साथ साथ mukesh ambani जी इन कंपनीज को खरीदना चाहते हैं, जिंदाल ग्रुप 49 कंपनीज इनको खरीदना चाहती है, कुछ तो बात होगा। अरे उनके फ़ायदे के लिए बात है वो, आपको कुछ नहीं मिलने वाला है। आपकी कंपनी के शेयर्स मतलब बोलते हैं ना कुछ भी नहीं बचे। आप देख सकते हो टॉप लेवल से कंपनी बर्बाद हो चुकी है। सो इतना मैं ऑलरेडी अलग अलग वीडियोस बना के समझा चुका हूँ, बाकी लास्ट में आपकी मर्जी। VBL के ऊपर फोकस रख सकते हो, राइट। छोटी सी दो अपडेट्स आए थे, शुगर की प्राइस बढ़ चुकी है, प्लस कोका कोला ने प्राइस घटा चुके हैं, इसके चलते क्या इनका कोई रिएक्शन आता है ये देखना इंटरेस्टिंग रहेगा। Then FMCG companies के ऊपर फोकस रख सकते हो, इनके लिए तो अच्छी बात नहीं है फिलहाल। आपको पता ही है रॉ मटेरियल्स के दाम बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, गेहूं के दाम, आटे के दाम बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं, अनयूजुअल रेन के चलते ये एक डर देखने को मिल रहा है, शुगर के दाम बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, चारा महंगा हुआ है, इसीलिए अगर हम लोग कहें तो मिल्क के दाम हम लोग को बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं, जो कि FMCG के लिए रॉ मटेरियल का काम करता है। तो ये भी एक पॉइंट के चलते आप FMCG कंपनीज को भी स्टडी पर्पस के लिए अपने रडार के ऊपर रख सकते हो। सो आशा करता हूँ वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। एंड डीमैट अकाउंट अगर आपने अभी तक ओपन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में 25 वीडियो की लिस्ट आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी। आपका नाम, कौन सा अकाउंट आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है, प्रॉपरली कमेंट सेक्शन में मेंशन कर देना। तो हफ्ते भर के अंदर अंदर सारे लेक्चर्स मेरे साइड से बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ताकि आप शेयर मार्केट को आसान भाषा से सीख सको। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।